राधे राधे फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक कलर में पड़ने वाला ये डिज़ाइन बताऊंगी जिसके लिए मैंने यहाँ पे फंदे डाल लिए हैं। तो ये जो फंदे हैं वो फोर के मल्टीपल से फंदे हैं। चार फंदे चार फंदे चार फंदे चार फंदे करते हुए ये डिज़ाइन हमें बनाना है और एक कलर का डिज़ाइन है। इसे आप किसी भी Sweater में डालें, बच्चों के sweater, ladies sweater, ladies cardigan, gents sweater, किसी में भी आप इसे डाल के बना सकते हैं। तो ये डिज़ाइन की पहली सिलाई है। आप बॉर्डर बनाएं, बॉर्डर बनाने के बाद में इस तरीके से सीधी सिलाई में डिज़ाइन बने। तो ये तीन फंदों को हम सीधा बुनेंगे, तीन फंदे सीधे, एक फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, दो तीन, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से एक दो तीन, तीन फंदे सीधे बुने, एक फंदा स्लिप किया, फिर से तीन फंदे सीधे। तो ये डिज़ाइन की हमारी पहली सिलाई थी। अब इसकी दूसरी सिलाई है उल्टी सिलाई। तो तीन फंदों को तो हम उल्टा बुनेंगे, जो हम बुनते हुए आए सिंपल सा ऐसे। तो दो तीन, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा जो हमने स्लिप किया था इसको स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे। ये हमारी दूसरी सिलाई है और जो फंदा जैसा है उसको वैसे ही बुनेंगे। जो फंदे उल्टे बुने उसको उल्टा बुनेंगे, जो स्लिप किया उसको स्लिप करेंगे। तीन फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप करेंगे, लास्ट में तीन फंदों को उल्टा बुनेंगे। तो ये हमारी दूसरी सिलाई थी। अब इसकी तीसरी सिलाई है सीधी सिलाई। तो जैसे हमने पहली सिलाई बनाई थी वैसे ही बुनेंगे। तीन फंदों को तो हम सीधा बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे जो स्लिप किया हुआ था, फिर से तीन फंदे सीधे, एक फंदा स्लिप, फिर से तीन फंदे सीधे और एक फंदा स्लिप। तो ये तीसरी सिलाई है, जैसे पहली सिलाई बनाई थी वैसे ही इसको बनाएंगे। तो ये तीन सिलाइयाँ बन गई हैं। अब इसकी चौथी सिलाई है उल्टी सिलाई। तो उल्टी सिलाई में देखिए कैसे क्या करेंगे। तो जो हमने यहाँ पे तीन फंदे सीधे बुने थे, अब हम इस उल्टी सिलाई में सीधे बुनेंगे ऐसे। तो तीन फंदों को तो हम बुनेंगे सीधा, उनको अपनी तरफ करेंगे, जो फंदा हमने स्लिप किया था इसको बुनेंगे उल्टा, फिर उनको पीछे किया, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, उनको अपनी तरफ किया, एक फंदा जो हमने स्लिप किया था उसको उल्टा बुनेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, फिर उन अपनी तरफ एक फंदा जो स्लिप किया था उसको उल्टा बुनेंगे, ऊन को पीछे किया, तीन फंदे सीधे, ऊन अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा, फिर ऊन पीछे और तीन फंदे सीधे बुनेंगे। तो ये हमारी चौथी सिलाई बनी है। और अब इसकी सीधी साइड से हैं तो सीधी सिलाई में अब हम ये डिज़ाइन चेंज करेंगे। पहले हमने यहाँ पे किया था, अब हम बीच में जो तीन फंदे हैं ना उल्टे, इसके बीच वाला फंदा स्लिप करेंगे। कैसे करेंगे? पहला फंदा हम बुन लेंगे यहाँ पे, इस एक फंदे को स्लिप करेंगे अब, फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे ऐसे, एक दो तीन, फिर इस बीच वाले फंदे को स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, फिर बीच वाले जो फंदा है ना तीन फंदों में से ये बीच का फंदा स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, दो तीन, फिर स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे और एक फंदा स्लिप करेंगे और लास्ट में एक फंदा सीधा बनेंगे। तो ये डिज़ाइन की हमारी पांचवी सिलाई थी। अब इसकी छठी सिलाई है, तो जो फंदा जैसा है उसको वैसे ही बुनेंगे। जो फंदा हमने स्लिप किया था उसको स्लिप करेंगे ऐसे, और जो हमने बुने थे उसको बुनेंगे। तो ये तीन फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप करेंगे जो स्लिप किया था, फिर से तीन फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदे उल्टे और एक फंदा स्लिप करेंगे, लास्ट में एक फंदा बुनेंगे। तो ये हमारी छठी सिलाई थी। अब इसकी सातवीं सिलाई है, तो जैसे हमने ये पांचवी बनाई थी ऐसी इसकी सातवीं सिलाई बनेगी। तो पहला फंदा हम बुन लेंगे, इस फंदे को स्लिप करेंगे, अगले तीन फंदे बुनेंगे सीधे, दो तीन, फिर इस फंदे को स्लिप कर लेंगे, फिर तीन फंदे सीधे, जो स्लिप किया था उसको स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, इस फंदे को स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे, एक फंदा ये स्लिप करेंगे, लास्ट वाला फंदा बुन लेंगे। तो ये हमारी सातवीं सिलाई थी। अब इसकी आठवीं सिलाई है, तो ये जो फंदा है पहला इसको बुनेंगे हम सीधा, ऊन को अपनी तरफ करेंगे, जो हमने स्लिप किया था फंदा इसको हम उल्टा बुनेंगे, फिर ऊन को पीछे किया, तीन फंदे सीधे, दो तीन, फिर ऊन अपनी तरफ जो हमने स्लिप किया था उसको उल्टा बुनेंगे, ऊन पीछे, तीन फंदे सीधे, फिर ऊन अपनी तरफ जो फंदा स्लिप किया था उसको उल्टा बुनेंगे, ऊन को पीछे किया, तीन फंदे सीधे, ऊन अपनी तरफ करके इस फंदे को उल्टा बुनेंगे, ऊन को पीछे किया, तीन फंदे सीधे, लास्ट में जो फंदा हमने स्लिप किया था उसको तो उल्टा बुनेंगे और जो लास्ट वाला इसको भी हम उल्टा ही बुन लेंगे। तो ये आठ सिलाई हमारी बन गई है। तो ये डिज़ाइन भी हमारा ऐसे बन गया। अब इसके ऊपर से बस जगह चेंज करना है, बनाना वैसे ही है। अब ये जो बीच का जो उल्टा फंदा है ना, इसको स्लिप करेंगे, तीन फंदों को सी उल्टा सीधा बनेंगे अब। तो ऐसे डिज़ाइन जब बनेगा तो अब इसे जब बार बार रिपीट करेंगे तब ये डिज़ाइन हमारा ऐसा दिखेगा। जैसे बनाया है हमने ऐसे बना बना हुआ दिखाई देगा जब इसे बार बार रिपीट करेंगे। तो आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा और मेरे बताने का तरीका आपको कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और मेरे बताने का तरीका पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।